साथियो, हमारे संतों ने हमें दिखाया है, कि जब हमारे विचारों में व्यापकता होती है, तो अपने प्रयासों में हम कभी अकेले नहीं पड़ते। आप भारत वर्ष की धर्ती पर ऐसे कितने ही संतों की जीवनियात्रा, अगर आप देखेंगे, जिनोंने सुन्य संसाधनों के साथ सिखर जैसे संकल्पों को पूरा किया, यही विश्वास, यही समर्पन मैंने पुझ्य आत्पस्थानजी की जीवन में भी देखा था, उनसे म मेरा गुरु भाव का भी समन्द रहा है, मैंने उन जैसे संतों में निश्काम होकर, शत्र प्रतिशत समर्पन के साथ, खुद को खपाने की सीखी लिए हैं, इसलिए मैं कहना चाहता हूं, जब भारत का एक व्यक्ति, एक रिशी, इतना कुछ कर सकता है, तो हम, 130 करोर देश वासी, सामुईक संकल्पों से कौन सा लक्ष हैं, जो पूरा नहीं कर सकते हैं, संकल्प के इस शक्ति को, हम स्वच्च भारत मिशन में भी देखते हैं, लोगों को विश्वास नहीं होता था, कि भारत में इस तरह का मिशन सबल हो सकता है, लेकिन देश वासियों ने और प्रणाम दुनिया देख रही है, डिजिटल इंगिया का उधारन भी हमारे सामने है, डिजिटल पेमेंट्स की सुरुवात के समय कहा जाता था, कि ये टेक्नलोलोजी भारत जैसे देश के लिए नहीं है, तिकि आज वही भारत डिजिटल पेमेंट्स के खेत्र में वर् सामने हैं, दो साल पहले कई लोग कैल्कुलेशन करते थे कि भारत में सब को वैक्षण मिलने में कितना समय लगेगा, कोई कहता था पांच साल, कोई कहता था दस साल, कोई कहता था पन्रा साल, आज हम डेड़ साल के भीतर दो सो करोड वैक्षिन डोज के करीब पहुँच चुके है ये उदानन इस बात के प्रतीव है कि जब संकल्प शुद्ध हो तो प्रयाशों को पुर्ण होने में कोई देर नहीं लगती रुकावटों से भी रास्ते निकलते हैं मुझे विश्वास है कि हमारे संतों के आशिरवाद और उनकी प्रेणा देश को इसी तरह मिलती रहेगी